में स्याना पुलिस के द्वारा muthbhed में दस हजार रुपए का इनामी बदमाश गिरफ्तार कर लिया गया है।
Bulandshahr में एक बार फिर पुलिस और बदमाशों के बीच हुई muthbhed. दस हजार के इनामी हसमुद्दीन से हुई सियाना पुलिस की muthbhed. रात्रि में थाना सियाना पुलिस की टीम सराय चौकी पर संदिग्ध वाहन व्यक्ति की चेकिंग कर रहे थे। एक बाइक को रुकवाने का इशारा किया गया तो बाइक सवार बदमाश बाइक मोड़कर तेज गति से भागने लगा। पुलिस टीम द्वारा बदमाश का पीछा किया गया तो बाइक सवार बाइक को तेजी से भावली नहर की पटरी से घुंसवरपुर जाने वाले कच्चे रास्ते पर उसकी बाइक फिसलकर गिर गई। पुलिस की गोली लगने से घायल हुआ शातिर हसमुद्दीन। जहांगीरपुर थाने का वांछित और muthbhed में गिरफ्तार होने वाला इनामी आरोपी से तमंचा, जिंदा खोखा, कारतूस व चोरी की बाइक बरामद। सियाना में घुनसूलपुर की कच्ची सड़क पर हुई muthbhed. सर्वेश कुमार, Bulandshahr, समाचार चौबीस।
दिनांक इक्कीस नवंबर को स्याना पुलिस द्वारा सराय चौकी के पास चेकिंग की जा रही थी। उप निरीक्षक मोहित और महिला उप निरीक्षक आरती यादव के नेतृत्व में यहाँ पे चेकिंग चल रही थी। जब एक संदिग्ध बाइक को रोकने का इशारा किया गया तो सिंभावली रोड पे उसके द्वारा भागने का प्रयास किया गया। पुलिस ने उसका पीछा किया। पीछा करने के क्रम में जब उसने पुलिस से अपने आप को घिरता हुआ देखा तो इसने जान से मारने की नीयत से पुलिस पार्टी के ऊपर फायर कर दिया। आत्मरक्षार्थ कार्रवाई में इसके पैर में एक गोली लगी है। इस व्यक्ति की पहचान सिकंदर उर्फ हसबुद्दीन के रूप में हुई है। ये थाना जहांगीरपुर में एक गैंगस्टर का अभियोग पंजीकृत है, वहां से वांछित भी है तथा ये दस हजार रुपये का इनामिया भी है। प्राथमिक उपचार के लिए इसको प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में भेज दिया गया है। इसके पास से एक चोरी की मोटरसाइकिल, एक नाजायज तमंचा, एक जिंदा कारतूस तथा एक खोखा कारतूस बरामद हुआ है। अग्रिम वैधानिक कार्रवाई अब सुनिश्चित की जाएगी।
दिल्ली में।